तो कैसे हो बाई हूँ, I am back with one more interesting वीडियो, तो आज हम बात करें हैं India's most versatile desi pop artist, सिकंदर कालो, a goat himself, a name जिसने क्या कर रखा है, वो मुझसे वैतर आप लोग जानते हो, the OG सिकंदर कालो के बारे में some interesting बाते हैं, और एक सवाल, कि 200 के लगबख songs upload होने के बाद भी, why सिकंदर काल is so underrated, one of the best DHH artist, जिसका pen game बहुत strong है, why is still underrated? तुम्हारे सभी सवालों के लिए एक वीडियो काफी रहेगी, मैं पूरी तरह सिकंदर कालो को explain करने की कोशिश करूँगा, क्या contribution है सिकंदर भाई का desi pop में, why rappers scared with beef सिकंदर कालो, उससे पहले वीडियो का like को चैनल को subscribe कर दो, and watch till end. This is insane, और इन्होंने अपना debut album, Sigmatic, 2012 में release किया, और सिकंदर भाई का debut song था, देसी पुझ जवान, जो अभी internet पर available नहीं है, सिकंदर भाई ने 2018 में मनमर्जिया में भी song दिया, जो था जाने क्यों दे यारों, जो इनका debut movie song था, फिर भाई ने मनमर्जिया टूर भी किया, सि lyrics OP, composition OP, flow OP, voice OP, तबाई का पूरा combo है, सिकंदर कालो, सिकंदर कालो जितनी talented है, उतना appreciation नहीं मिला, एक पर राज जोंस के इंटर्वियो में पादशा ने सिकंदर कालो को एप्रीशेट गया था, वो भी 6 साल पहले, आज को ले ले आटिस्ट है, उनमें से आप किन को सुनना विले को पहले को प्संद आज कैंदें नेच का नेजी करन अज़न का सुनना पसंदा है झाल सामय में काया उसका लाड़ का उसका गानाया था उसका एक खाणया था तो यूट्यूब पर किसा नेग भी जाने बेघग को लिंगा और इसके बाद में जूना बहला है। बहु सिकंदर कालो नोटिस्ट थे और फिर बादिशा ने को लैब भी किया सिकंदर कालो की कुलाइब्स की बात करें तो एक कार अफ्तार डिवाइन सिदू मुसी वाला किड शोट और ना चाने कितने बड़े नामों के साथ कुलाइब्स हैं सिकंदर कालो एक ऐसे आटिस्ट है, अगर कोई बैंगर अलबम बनाता है DHS में, तो वो जरूर चाहेगा कि एक सॉंग अलबम में जरूर सिकंदर के साथ हो, आप चाहे दिवाइन का सॉंग बंडाना गैंग, जो की अलबम शटडाउन का था, और काफी हिट हुआ, इसके लबा बादिशा के एलबम The Power of Dreams of a Kid में भी सिकंदर की फीचरिंग थी, जो था एथेरक, रफ्तार के साथ महाराचा सौंग आया था, जिसमें man's music भी थे, और एक ट्रैक जिसमें पंचाबी हिपॉप के one of the best artists एक साथ आए, Racks and Rounds, सिद्धु मुसे वाला फीचरिंग सिकंदर कालो, और प्योर डेफिनेशन ओफ लिरिक्स एंड फ्लो, सिकंदर कालो, चेंज दगेंग इन फ्यूचर एंड इचेच, I believe. सिकंदर कालो की बात हो और उनके लिरिक्स की बात नहीं हो, और लिरिक्स की बात और वीव की बात नहीं हो, ऐसा नहीं हो सकता, सिकंदर की वीव सनी मॉल्टन के साथ हुई थी, MC Evidence के साथ हुई थी, और दोना के खिलाफ काफी Brutal Diss बनाये थे सिकंदर ने, MC Evidence के खिलाफ Don't Back Down Diss बनाया, जो DHS History के Most Brutal Diss में से एक है, भाई ने 8-9 साल पहले ये डिस बनाया था, और अभी भी Most Brutal Diss में से एक है, तो समझ सकते हो किस लेवल के लिरिक्स थे, इसके लबा सनी मॉल्टन से बीफ हुई, जिसके लिए भाई ने EP ही निकाल दी, जिसका नाम था सनी मिल्टन EP, जिसको कोई इंट्रेड़क्शन की जुरूरत नहीं है, वो कितनी डेंजरस थी, और सिकंदर ने सनी के साथ बीफ के टाइम ये भी कहा था, कि कोई सनी के साथ है, तो वो भी SK के रेडियस में आ जाएगा, Most Dangerous Artist in DHH की लिस्ट में, टॉफ फाइप में सिकंदर कालो का नाम नहीं हो, ऐसा होना इंपॉसिबल है, अलिरिकल गेम चेंजर सिकंदर कालो, अब आज को हैं वीडियो के Most Important Part पर, वाई सिकंदर कालो सो अंडरेटेड, इसमें मेरे को जो रिजन्स लगते हैं वो बता रहा हूँ, आप अपने उपिनियन्स कमेंट कर सकते हैं, फॉस्ट, सिकंदर कालो सोंग्स आर वेरी डार्क, आप चाहे लिरिक्स देखें या वीडियो, दोनों आपको डार्क थीम पे दिखेंगे, हर इंसान सिकंदर के लिरिक्स नहीं समझ सकता है। सिकंदर ने अपनी ऐसी image build कर की है, कि लोगों को लगता है, सिकंदर ऐसे सौंग्स बनाता है, जो publicly नहीं सुन सकते, उनमें गाली आम है, basically ये मेरे opinions, theories हैं, please गाली मत देना, I believe, सिकंदर सिर्फ कुछ ही time underrated है, तवाई मचा देंगे बहुत जल्द, तो आज के लिए बस इतना ही, comments में बताओ वीडियो कैसी लगी, also ये भी बताओ next वीडियो किस पर चाहिए, and subscribe करो channel, and like the video, follow me on insta and twitter, peace out.